नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का अपने the knowledge 24 YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने RRB technician का फॉर्म कैसे भर सकते हैं। मैं आपको एक फॉर्म फिल करके बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक कर लें। दोस्तों, फार्म को फिल करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल ओपन करना है और उसमें सर्च करना है सरकारी रिजल्ट। जैसे ही सर्च करोगे तो आपके सामने यह वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। आपको यहाँ मिल जाएगा RRB technician apply online, आपको इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ आपको नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ आपको मिल जाएगा अप्लाई ऑनलाइन। आपको यहाँ क्लिक here पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने एक और नया पेज ओपन होगा। यहाँ आपको अप्लाई पर क्लिक करना है तो यहाँ आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आपने पहले से ही अपना रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप यहाँ ऑलरेडी have a account पर क्लिक करना है, और अगर आपने अपना पहले रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको यहाँ क्रिएट ए अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी कुछ डिटेल फिल करनी होंगी। यहाँ आपको अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद यहाँ आपको अपना फुल नाम फिल कर लेना है और यहाँ आपको अपने नाम को कन्फर्म भी कर, कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपन बताना है कि क्या आपने अपना नाम चेंज किया है, तो आप यहाँ यस या नो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ इस कैलेंडर से फिल कर लेनी है और यहाँ अपनी डेट ऑफ बर्थ को कन्फर्म भी कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको अपने जेंडर को कन्फर्म भी कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपने फादर्स का नाम फिल करना है और यहाँ उनको भी कन्फर्म कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी माता का नाम फिल करना है और यहाँ उनको भी कन्फर्म कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपने आधार कार्ड नंबर फिल करना है और उसको यहाँ से वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी ईमेल आईडी फिल कर लेनी है और यहाँ उस यहाँ से उस पर ओटीपी सेंड कर देना है। आपकी जीमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा, उसको यहाँ पर फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है और यहाँ से उसको उस पर ओटीपी सेंड कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर भी एक ओटीपी जाएगा, उसको यहाँ पर फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना एक पासवर्ड बनाना होगा, जैसे मैंने नीचे दिया है आप भी इसी तरह अपना पासवर्ड बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको अपना पासवर्ड को कंफर्म कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको इस कैप्चे को फिल कर लेना है और preview and create an account पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने आपका प्रीव्यू आ जाएगा। आपको इस वाले बॉक्स पर क्लिक करना है। अगर आपके फॉर्म में कोई गलती है तो आप यहाँ एडिट पर करके उसको सुधार सकते हैं, नहीं तो आप क्रिएट ए अकाउंट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आप होम पेज पर आ जाओगे। उसके बाद यहाँ आपको लॉगिन कर लेना है। यहाँ आपको अपना मोबाइल नंबर या जीमेल आईडी फिल करनी है और यहाँ आपको अपने जो पासवर्ड बनाया है उसको फिल कर लेना है और इस कैप्चे को भरकर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएंगे। अगर आप आईटीआई या डिप्लोमा या बारहवीं पास हैं तो आप इस दूसरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको अपना कोई भी एक जोन सेलेक्ट कर लेना है।
और आपको इस वाले बॉक्स पर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने आपकी कुछ डिटेल आ जाएंगी। यहाँ आपको बताना है कि आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं। उसके बाद यहाँ आपको अपने रिलीजन सेलेक्ट करना है। आपका जो भी रिलीजन है आप वो यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको अपनी भाषा सेलेक्ट करनी है। आप जिस भाषा में अपना एग्ज़ाम देना चाहते हैं वह आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको कोई एक बॉडी मार्क बताना है। अगर आपके फेस या कहीं भी तिल है तो आप वह भी यहाँ बता सकते हैं। आपको यहाँ कोई भी बॉडी मार्क बता देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी कम्युनिटी बतानी है। अगर आप एससी से आते हैं तो आप यहाँ एससी सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको अपना सर्टिफिकेट नंबर देना है। उसके बाद यहाँ आपको बताना है कि आपका सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट किसने इशू किया है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी इशू डेट भी बतानी है। उसके बाद यहाँ आपको बताना है कि आप फ्री ट्रैवल पास लेना चाहते हैं तो आप यहाँ यस या नो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको अपने पास का कोई रेलवे स्टेशन का नाम बताना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी एससी का सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है जो पीडीएफ में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ आपको अपना एड्रेस फिल करना है। यहाँ आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ आपको अपना जिला भी सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना एड्रेस फिल कर लेना है, जैसे अपना गांव, पोस्ट ऑफिस। उसके बाद आपको यहाँ पिन कोड फिल कर लेना है। अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ सेव पर क्लिक कर देना है। आपकी डिटेल सेव हो जाएंगी। आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको बताना है कि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यहाँ यस या नो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको बताना है कि आप विकलांग हैं तो आप यहाँ से भी यस या नो पर क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप ईबीसी सर्टिफिकेट होल्डर हैं तो आप यहाँ से भी यस या नो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको बताना है कि आ, क्या आप रेलवे में एम्प्लॉय हैं तो आप यहाँ से भी यस या नो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको बताना है अगर आप किसी डिपार्टमेंट में एम्प्लॉय हैं तो आप यहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप नॉट यहाँ नहीं तो आप नॉट एप्लीकेबल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ आपको पूछा गया है कि क्या आप कोर्स में अप्रेंटिसशिप की है तो आप यहाँ नो या यस भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपको अपनी फ़ीस रिफंड के लिए अपनी बैंक की डिटेल देनी होगी। यहाँ आपको अपना यहाँ आपको अकाउंट होल्डर का नाम फिल करना है और यहाँ आपको अपना अकाउंट नंबर भी फिल कर लेना है और यहाँ आपको उस अकाउंट नंबर को कंफर्म कर लेना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना आईएफएससी कोड देना है और यहाँ उसको कंफर्म भी कर देना है। जैसे ही कंफर्म करोगे तो यह सारी डिटेल अपने आप आ जाएंगी। उसके बाद यहाँ आपको सेव पर क्लिक कर देना है। आपकी डिटेल सेव हो जाएंगी। आपको यहाँ से उस उसके बाद यहाँ आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी टेंथ की डिटेल फिल करनी है। यहाँ आपको अपनी स्टेट सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको अपना ज़िला सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ आपको अपना बोर्ड फिल करना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी पासिंग डेट बतानी है और यहाँ आपको अपना रोल नंबर फिल कर लेना है। उसके बाद आपको ऐड पर क्लिक कर देना है। आपकी डिटेल्स ऐड हो जाएंगी। उसके बाद यहाँ आपको आईटीआई सेलेक्ट कर लेनी है। आप जिस भी कोर्स से हैं वह आप सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ आपको अपनी ट्रेड सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ आपको स्टेट भी सेलेक्ट कर लेना है।
आप इसी तरह अपनी सारी डिटेल फिल कर लेनी है। उसके बाद आपको ऐड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है जो एक वाइट बैकग्राउंड के साथ होना चाहिए। यहाँ आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है। आपकी डिटेल सेव हो जाएंगी। आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने आपकी पोस्ट आ जाएगी। आपको इस प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है तो आपकी यह पोस्ट ऐड हो जाएगी। आपको इस वाले बॉक्स पर क्लिक करना है और यहाँ भी क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना प्लेस फिल करना है और प्रीव्यू एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। आपके सामने आपका प्रीव्यू आ जाएगा। आपको इस वाले बॉक्स पर क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वह सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको अपनी फ़ीस पे करनी होगी। आपको पे नाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपनी पेमेंट पे करनी होगी। आप किसी भी पेमेंट मेथड से उसको पे कर सकते हो।